CAA पर तो केजरीवाल और राहुल गांधी ने खूब हंगामा किया, लेकिन electoral bond पर CAA की तरह क्यों हमलावर नहीं हो रहे हैं केजरीवाल और राहुल गांधी? वजह क्या है, आइए आपको एक एक करके बताते हैं। देश के सबसे मुखर नेताओं में शुमार हैं अरविंद केजरीवाल, लेकिन electoral bond के मुद्दे पर बड़े शान शान से दिखाई दे रहे हैं। वजह क्या है? सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स के वॉल पर तो उन्होंने कल से और कल शाम के बाद से लगभग दर्जन भर ट्वीट कर दिए हैं, लेकिन electoral bond के मुद्दे पर आखिर चुप क्यों है? जबकि CAA की अगर बात करें तो CAA के मुद्दे पर तुरंत प्रेस कॉन्फ्रेंस करके उन्होंने आपत्ति जता दी थी। electoral bond या फिर कहें कि चुनावी चंदे के धंधे का खेल अब सबके सामने आ चुका है। चुनाव आयोग के मुताबिक BJP को सबसे ज्यादा चंदा मिला है, वहीं दूसरे नंबर पर आश्चर्यजनक रूप से टीएमसी का नाम सामने आता है, जबकि कांग्रेस को तीसरे नंबर पर सबसे ज्यादा चंदा दिया गया है। केजरीवाल लगातार CAA के मुद्दे पर बोलते हुए दिखाई दिए हैं, लगातार लिख भी रहे हैं, कांसीराम एडमिरल रामदास को श्रद्धांजलि दे रहे हैं, साहिब सिंह वर्मा को नमन भी कर रहे हैं, लेकिन electoral bond के मुद्दे पर कुछ भी नहीं बोल रहे हैं अरविंद केजरीवाल। हो सकता है कि केजरीवाल इस मसले को पहले ठीक से जांच परख लेना चाहते हैं और उसके बाद तैयारी के साथ अरविंद केजरीवाल कुछ इस मसले पर बोले। राहुल गांधी का भी यही हाल है। राहुल गांधी महिलाओं, किसानों, मजदूरों को न्याय दिलाने में व्यस्त हैं। जाहिर है कि वो अब भी electoral bond की सूची का अभी तक ढंग से अध्ययन नहीं कर पाए हैं। लग ये रहा है कि इस सूची का ढंग से अध्ययन करने के बाद ही उसे अपने हिसाब से सुरक्षित बनाकर ही वो इस मसले पर बोलेंगे। लेकिन क्या इसका मतलब ये भी हुआ कि electoral bond लोकसभा चुनाव में मुद्दा बनाने लायक ही नहीं है? आम जनता तो पहले से ही इस बात को समझती है कि electoral bond के नाम पर बहुत बड़े-बड़े खेल होते रहे हैं। जिस पार्टी के सत्ता में आने की ज्यादा उम्मीद रहती है, पूंजीपति लोग उस पार्टी के लिए अपनी तिजोरी खोल दिया करते हैं। चुनाव में काले धन को भी खपाया जाता रहा है और अब सरकार ने सब कुछ क्योंकि डिजिटल कर दिया है, तो पहले electoral bond पूंजीपति इसी चक्कर में देते थे कि अपने मन माफिक नीतियां बनवाकर अपने हिसाब से अपने कामों को एग्जीक्यूट कराएंगे। अब इतनी साफगोई जरूर हो गई है कि अगर कोई संवैधानिक संस्था इस संबंध में रिपोर्ट मांग ले तो सब कुछ जगजाहिर हो जाएगा, जो भी है वो सामने आ जाएगा, यानी कि पोल खुल जाएगी। इसमें कोई दो राय नहीं है कि electoral bond का जमकर दुरुपयोग भी होता रहा है। जिस तरह से ईडी के छापों के आरोपी लॉटरी किंग ने बॉन्ड खरीदे या फिर जिस तरीके से वैक्सीन किंग के बॉन्ड खरीदने और वैक्सीन बेचने पर फैसले हुए हैं, वो electoral bond और सरकार के संदेह को और ज्यादा बढ़ाते हुए दिखाई दे रहे हैं। पार्टियों को मिले चंदे की रकम में बहुत गड़बड़ी दिखाई दे रही है और इसके अलावा जिन लोगों या फिर कंपनियों ने electoral bond खरीदे हैं उसमें भी बहुत ज्यादा गड़बड़ी दिखाई दे रही है। कई नामी गिरामी बिजनेसमैन के नाम होने का भी electoral bond की सूची जब सामने आई तो अनुमान जताया जा रहा था कि नाम भी सामने उनके आएंगे, लेकिन उनका नाम इस सूची में नहीं था। अब सवाल यह भी है कि क्या शेल कंपनियों के नाम से फंड आए हैं?
कांग्रेस का शासन तो कई राज्यों में है, लेकिन टीएमसी की सरकार तो एक ही राज्य में सिमटी हुई है, फिर भी टीएमसी को कांग्रेस से कहीं ज्यादा फंड मिला है। यही हाल बिहार का भी है। बिहार में भले ही जेडीयू तीसरी बार से लगातार सत्ता पर काबिज रही हो, लेकिन फंड आरजेडी को ज्यादा मिले हैं। किस कंपनी ने किस पार्टी को कितना चंदा दिया है, इसका जिक्र लिस्ट में नहीं है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने यह जानकारी भी उपलब्ध कराने के आदेश अब दिए हैं। अब ये जानकारी भी सबके सामने आएगी। उम्मीद है कि जल्द ही जनता के सामने बहुत से और भेद खुलेंगे। इलेक्टोरल बॉन्ड का विवाद सभी राजनीतिक दलों के लिए अब मुश्किल खड़ी कर सकता है। एक तरफ जहां राजनीतिक दल इसे राजनीतिक रंग देने की कोशिश कर रहे हैं, पर चंदे को लेकर सभी दलों में गड़बड़ी जरूर देखने को मिल रही है। शायद यही कारण है कि सभी दल डरे भी हुए हैं, क्योंकि सभी ने अज्ञात स्रोतों से चंदा लेकर खर्च कर दिया। एनडीआर ने अपनी रिसर्च में यह पाया था कि कुल चंदे में बयासी फीसदी रकम के बारे में कोई जानकारी ही नहीं मिली है और अब ये जो जानकारी नहीं है वो पार्टियों के लिए मुश्किल खड़ी कर सकती है, क्योंकि इस पर भी पार्टियों से सवाल पूछा जा सकता है।